नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का gayatrijyotishkendra में। हमेशा ही आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। आज हम आप लोगों को बताएंगे वैदिक मंत्र के लाभ। वैदिक मंत्र वे मंत्र होते हैं जो वेदों से लिए गए हैं। इन्हें जाप और यज्ञ में इस्तेमाल किया जाता है। वैदिक मंत्रों के बारे में कुछ खास बातें हैं। मान्यता है कि वैदिक मंत्रों को सिद्ध करने में काफ़ी समय लगता है। एक बार सिद्ध हो जाने के बाद ये मंत्र कभी नष्ट नहीं होते और उसका प्रभाव हमेशा बना रहता है। वैदिक मंत्रों में चार तरह के स्वरों का इस्तेमाल होता है। ये है उदान, अनुदान, स्वरित और दीर्घ स्वरित। वैदिक मंत्र दिव्य शक्तियों से भरपूर होते हैं। ये मंत्र भक्त और भगवान को जोड़ने का सबसे अच्छा तरीका है। इसका विधि विधान से जाप करने से सुख, समृद्धि और सिद्धियां मिलती है। महामृत्युंजय मंत्र को चमत्कारी मंत्र माना जाता है। इस मंत्र का जाप करने से रोग, दोष और भय से मुक्ति मिलती है। ध्यान से सुने सूर्य का वैदिक मंत्र जो आपके स्क्रीन में भी दिखाई दे रहा होगा।
ॐ आकृष्णेन रजसा वर्तमानो निवेशयन्नमृतं मर्त्यञ्च हिरण्येन सविता रथेना देवो याति भुवनानि पश्यन्।
इस मंत्र को सात हजार की संख्या में जापने के पश्चात आपके जीवन से रोगों का नाश, शत्रु भय समाप्त, व्यक्ति के तेज में वृद्धि, चमक, राजनीति में लाभ, सरकारी संस्थानों में लाभ मिलता है। सूर्य देव के बीज मंत्र का जाप करने से शीघ्र फल मिलता है और अन्य ग्रहों की महादशा का प्रभाव कम होता है। सूर्य देव के मंत्रों का जाप करने से जीवन में ऊर्जा आती है और निरोगी काय का वरदान मिलता है। सूर्य देव के मंत्रों का जाप करने से हर तरह का तनाव दूर होता है और मानसिक शांति मिलती है। सूर्य देव के मंत्रों का जाप करने से जीवन में बल और पराक्रम मिलता है। जानकारी पसंद आए तो जरूर आगे बढ़ाकर चैनल लाइक शेयर करें। पहली बार देख रहे लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब व बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं। हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप व टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए नीचे दिए गए लिंक में क्लिक करें और इसी जानकारी को विस्तृत रूप से पढ़ने के लिए नीचे दिए गए वेबसाइट लिंक में क्लिक करें। तो मिलेंगे ऐसी ही किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।